उस समय मैं अपने मिड थर्टीज़ में था। मैं हाफ डिलीवरी करता था। अब आप नहीं जानते होंगे कि हाफ डिलीवरी क्या होता है, तो मैं आपको बताता हूँ। आमतौर पर जब आप लंबी दूरी का सामान डिलीवर करते हैं, चाहे वो निर्माण सामग्री हो, तेल हो या भोजन हो या कुछ और, ड्राइवर आमतौर पर आइटम उठाता है और उसे डिलीवरी डेस्टिनेशन तक ले जाता है। लेकिन हाफ डिलीवरी में एक ड्राइवर आइटम को उठाता है और आधे रास्ते तक ही ले जाता है और उसके बाद दूसरा ड्राइवर उस आइटम को उठाकर उसके फाइनल डेस्टिनेशन तक ले जाता है। इस तरह की डिलीवरी मेथड का इस्तेमाल बहुत ही कम होता है। आमतौर पर ट्रिप के पहले भाग के लिए मैं गाड़ी चलाता था और उसके बाद मैं दूसरे ड्राइवर को मीटिंग एरिया पर हैंडओवर कर देता था। ज़्यादातर पिकअप ड्राइवर्स को मैं जानता था, वो भी मेरी तरह सालों से ये काम करते आ रहे थे। हम सभी के चार से पांच रास्ते फिक्स थे और हम में से शायद ही किसी को नए रास्ते पर ड्राइव करने का मौका मिला हो, जो कि पहले किसी और ड्राइवर को सौंपा था। लेकिन एक दिन मुझे एक नए रास्ते का इस्तेमाल करना पड़ा, एक बहुत ही बड़ी फूड डिलीवरी के लिए इमरजेंसी बेसिस पर। इस काम को मेरे कोवर्कर को करना था, लेकिन उसने उस रास्ते पर जाने से मना कर दिया था। मेरे मैनेजर इसकी हाफ डिलीवरी के लिए मुझे एक्स्ट्रा पैसे दे रहे थे। मुझे लगा कि ये डेयरी प्रोडक्ट्स की डिलीवरी है, जो कि देर होने पर बेकार हो सकते हैं। मैं अभी अभी अपनी डिलीवरी करके वापस लौटा था, इसलिए मैंने इसे लेने में कोई आनाकानी नहीं की और इन पैसों से मेरे बच्चों की कॉलेज फीस में भी मदद मिलेगी। मैंने अपने मैनेजर से बात की और अपनी ट्रिप शुरू की। मुझे आधे रास्ते के ड्रॉप ऑफ तक पहुंचने में लगभग पाँच से सात घंटे लगने थे, जहां दूसरा ड्राइवर डिलीवरी लेने आएगा। आमतौर पर हमारी कंपनी इस रास्ते पर ड्रॉप ऑफ नहीं करती, क्योंकि ये बाकी हाईवे से बहुत ही अलग था। ऐसा नहीं था कि मुझे किसी बात का डर था, लेकिन ये रास्ता सच में डरावना था। लंबे पाइन ट्री के साथ सड़क पर मीलों दूर तक कोई बस्ती नहीं थी और शायद इसी वजह से मेरा कोवर्कर इस रास्ते पर आना नहीं चाहता था। मैंने अपनी यात्रा शाम के पाँच बजे शुरू की थी और बहुत ही जल्द अंधेरा होने लगा। मैं जीपीएस को फॉलो करता रहा और हर गुजरते मील के साथ मैं अपनी मंजिल के करीब होता जा रहा था। मैं सुबह लगभग तीन बजे ड्रॉप ऑफ की जगह पर पहुंच गया। ये एक गैस स्टेशन था। मैं एक या दो घंटे पहले पहुंच गया था, तो इस वजह से पिकअप ड्राइवर अगले दो घंटे नहीं आने वाला था। मेरे ट्रक के अलावा वहां और कोई वाहन नहीं था और गैस स्टेशन का जनरल स्टोर बंद था। ऐसा लग रहा था कि वो स्टोर सालों पहले बंद हो गया था। मुझे भूख लगी थी, तो इसलिए मैंने सैंडविच और सोडा पीने का फैसला किया, जो कि मैं अपने साथ लेकर आया था। खाने के बाद मैंने कुछ देर के लिए झपकी लेने का फैसला किया। सोने से पहले मैंने कोल्ड स्टोरेज का टेम्परेचर चेक किया। उसके बाद मैंने ट्रक का पिछला दरवाज़ा बंद कर दिया और फिर मैंने पैसेंजर सीट और ड्राइवर की तरफ के दरवाजे बंद कर दिए और अपनी सीट को पीछे करके सो गया। लगभग तीन बजे के आसपास मैं सो गया था। सुबह करीब चार बजे एक कुत्ते के भौंकने से मेरी नींद खुल गई। अब अगर आप भी मेरी तरह सड़क पर होते तो आपको पता होता कि कुत्ते के भौंकने का क्या मतलब होता है।
आमतौर पर कुत्ते तभी भौंकते हैं जब आसपास कोई बड़ा शिकारी हो, जैसे कि भेड़िया, भालू या कुछ और। या फिर कुत्ते तब भौंकते हैं जब आसपास कोई परछाई या साया हो। कुत्ते तब तक भौंकते रहते हैं जब तक कि खतरा कम नहीं हो जाता। और मुझे उस दिन पता चला कि कुत्ते के भौंकने का तीसरा कारण भी हो सकता है। और जब मैंने घड़ी चेक किया तो मैं चौंक गया, क्योंकि दूसरे ड्राइवर को आने में अभी भी एक घंटा बाकी था। कुत्ते अभी भी भौंक रहे थे और हर बीतते मिनट के साथ उनका भौंकना बढ़ता जा रहा था। पहले मैंने इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, क्योंकि मुझे लगता था कि अगर ये कुत्ते किसी जानवर पर भौंक रहे हैं तो वो जानवर मुझे पकड़ नहीं पाएगा, क्योंकि मैं ट्रक में हूँ। और अगर वहाँ पे कोई ड्रग डीलर या स्नैचर है तो बेहतर होगा कि मैं अपने ट्रक में ही रहूँ। और इसीलिए मैंने खिड़की से झांका तक नहीं। और उसके बाद मैं अपना फ़ोन निकालकर फेसबुक पर स्क्रॉल करने लगा। कुत्ते अभी भी बाहर भौंक रहे थे, लेकिन मैंने ध्यान नहीं दिया। और कुछ समय के बाद मैंने गौर किया कि कुत्तों के भौंकने की आवाज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी और वो काफ़ी ज़्यादा हिंसक हो गए थे। कुत्ते तेज़ी से गुर्रा रहे थे। और इसके बाद मैंने शीशे से बाहर देखने का फैसला किया और मैंने जो देखा वो लोगों के बुरे सपने में आता है। मैंने देखा कि मेरी ड्राइवर की साइड वाली खिड़की से शायद तीन या चार फीट की दूरी पर एक आदमी खड़ा था। वो मेरी आंखों में देख रहा था और उसके कपड़े फटे चिथड़े थे। ऐसा लग रहा था कि यहाँ आने से पहले वो मिट्टी में लेटा था। उसकी आंखें पीली थी और पुतलियां कुछ ज़्यादा ही फैली हुई थीं। लेकिन ये बात उतनी डरावनी नहीं थी। सबसे डरावनी बात ये थी कि पिछले 25 मिनट से वो मुझ पर भौंक रहा था। वहां कोई कुत्ता नहीं था। उसके बाल लंबे थे और ऐसा लग रहा था कि वो मुझ पर हमला करने वाला है। वो काफ़ी लंबा था और उसके मुंह से झाग निकल रहा था। मैं तुरंत समझ गया कि मुझे इससे बचना है और फिर मैंने अपना ट्रक स्टार्ट किया और गैस स्टेशन से निकल गया। जब मैं गैस स्टेशन से बाहर निकल रहा था, मैंने देखा कि वो आदमी मेरे पीछे दौड़ रहा था और बहुत ही बुरी तरीके से भौंक रहा था। यहाँ तक कि उसने अपना हाथ मेरे ट्रक के पिछले दरवाजे पर भी मारा। मैं बिना कुछ सोचे वहां से चुपचाप निकल गया और रास्ते में मैंने अपने मैनेजर को कॉल किया और कहा कि वो ये काम किसी और ड्राइवर से करवाएं। मैं घर वापस लौटकर अपने कोवर्कर के पास पहुंचा, जो कि पहले इस रास्ते पर डिलीवरी करता था। जब मैंने उसे घटना के बारे में बताया तो उसने कहा कि वो एक आदमखोर है और हम में से कई लोग उसे भेड़िया भी बुलाते हैं। उस आदमखोर ने मुझ पर दो बार हमला करने की कोशिश की है और इसी वजह से मैंने उस रास्ते पर ड्राइविंग छोड़ दी। मेरी कहानी सुनने के बाद हमारी कंपनी ने उस रास्ते पर डिलीवरी करना छोड़ दिया और उसके बदले एक नए रास्ते को चुना गया डिलीवरी के लिए। मुझे इस बात की खुशी है कि ना तो मुझे और ना ही मेरे कोवर्कर को किसी भी तरह का नुकसान हुआ।
हाय, मेरा नाम मेसन अली जांद्रो है, एक ट्रक ड्राइवर, और मैं माल की इंटरस्टेट डिलीवरी करता हूँ। एक ड्राइवर के रूप में हाईवे पर देर रात गाड़ी चलाना, नींद ना आना बहुत ही आम बात है। हालाँकि मैं जिस कंपनी के लिए काम करता हूँ वो काफ़ी अच्छी है और मेरे जैसे ड्राइवर्स को रहने की उचित जगह देती है, लेकिन फिर भी ये मुश्किल काम है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस नौकरी का सबसे अच्छा और सबसे बुरा हिस्सा क्या है? वो ये चीज़ें हैं जो आपको रास्ते में देखने को मिलती हैं, जिन लोगों से आप मिलते हैं और जो अनुभव आपको मिलते हैं। नेवादा के एक रेगिस्तान में सूर्योदय देखना, कैलिफोर्निया की बीच की सड़कों पर गाड़ी चलाना, कोलोराडो में बर्फ से ढकी पहाड़ी सड़कों पर अपने ट्रक का बैलेंस करना और कभी-कभी अपने कैनेडियन रिलेटिव से मिलने के लिए वैंकूवर तक ड्राइव करना। इन सड़कों पर मैंने बहुत सी अजीब चीज़ें देखी हैं, जैसे कि मानव तस्करी, नशीली दवाएँ, हत्याएँ और न जाने क्या-क्या। मेरे पास आपको बताने के लिए बहुत सारी कहानियाँ हैं। यहाँ तक कि मैंने कई बार पैरानॉर्मल चीज़ें भी देखी हैं। लेकिन एक विशेष घटना ने मुझे अपने पूरे करियर ऑप्शन पर फिर से सोचने के लिए मजबूर कर दिया था। मैं ये काम पिछले पंद्रह सालों से कर रहा हूँ और मैंने कभी भी इतना भयानक अनुभव नहीं किया। इसलिए हमारे ड्राइवर्स के ग्रुप्स में यदि सड़क पर कुछ बुरा होता है तो हम अन्य सभी चालकों को घटना का विवरण ज़रूर देते हैं ताकि बाकी ड्राइवर्स उस तरह की चीज़ों से बच सके। ये मेरे साथ तब हुआ जब मैं इस काम में नौसिखिया था। मेरे पास केवल तीन या चार साल का ही एक्सपीरियंस था। हालाँकि सभी सीनियर ड्राइवर्स और मेरे कंपनी के मैनेजर ने मुझे इंस्ट्रक्शंस दिए थे कि अगर डिलीवरी के दौरान कुछ चीज़ें गड़बड़ हो जाती हैं तो क्या करना चाहिए, लेकिन उस दिन मैंने जिसका सामना किया उसके लिए मुझे इंस्ट्रक्शंस नहीं मिले थे। तो अगर आप एक साथी ट्रक चालक हैं और आप देश भर में ड्राइव करते हैं तो संभावना है कि आपने शोल्डर वॉकर या मून वॉकर नामक किसी चीज़ का सामना किया होगा। हमारे ड्राइवर्स कम्युनिटी में इसे इसी नाम से जानते हैं। ये वो लोग हैं जो सड़क के किनारे चलते हैं और बस्तियों से मीलों दूर सुनसान सड़कों पर बिना किसी ट्रैफिक के। उन्हें अक्सर रात में देखा जाता है। वो सड़कों पर धीरे धीरे चलने वाले लाश की तरह हैं। हालाँकि लाश के विपरीत ये असली जिंदा लोग हैं, या शायद सिर्फ मुझे यही लगता है। उनके चेहरे पर एक अजीब सा स्मॉग है, लगभग एक डरावनी मुस्कान की तरह। वे किसी भी गुजरते वाहन पर कभी ध्यान नहीं देते, जैसे कि वो ट्रांस में खोए हों। आमतौर पर ये एक ही व्यक्ति होता है, एक पुरुष, एक महिला या फिर एक बच्चा। हालाँकि इन मून वॉकर्स को मैंने पहले भी देखा है। मेरे कई दोस्तों ने मुझे इनके साथ बातचीत ना करने की सलाह दी है और इसीलिए मैं हाईवे से गुजरते वक्त इन पर ध्यान नहीं देता।
लेकिन इस बार जब मैं घने जंगल के बीच एक हाईवे पर गाड़ी चला रहा था तो मैंने एक बूढ़ी औरत को सड़क के किनारे चलते हुए देखा। उस बूढ़ी औरत ने हॉस्पिटल का गाउन पहना हुआ था, ढीला गाउन, और उसके पीछे नॉट थी। उसके बाल बर्फ की तरह सफ़ेद थे और बिखरे हुए थे। उसने रबड़ की स्लीपर पहनी हुई थी, जो कि हॉस्पिटल की थी, और चलते समय एक बहुत ही खुरचनी आवाज़ कर रही थी। उसके हाथ और पैर टहनियों की तरह पतले थे। वो लाश जैसी लग रही थी। हालांकि मैं अपने ट्रक में उससे कुछ मीटर की दूरी पर था और उसे केवल पीछे से देख सकता था। उसकी चप्पलों की आवाज़ ने मेरा ध्यान खींचा। मैं आमतौर पर मून वॉकर्स को इग्नोर करता हूँ, लेकिन मैं इस बूढ़ी औरत पर ध्यान देने के लिए मजबूर हो रहा था। मैंने ट्रक की रफ्तार को कुछ कम किया और मैंने उसे रियर व्यू मिरर के माध्यम से देखने की कोशिश की और मैंने देखा कि उसका चेहरा मेरी दादी से मिलता था, जिनकी मौत एक साल पहले कैंसर से हो गई थी। उनके चारों ओर गहरे काले घेरे, खोखले गाल और उसके चेहरे की हड्डी के ऊंचे ढांचे ने उसे लगभग डरावना बना दिया था। मैंने अपना ट्रक खड़ा कर दिया और बाहर निकल आया। मुझे ऐसा लग रहा था कि जैसे वो मेरी दादी थी और उन्हें मदद चाहिए थी। धीरे धीरे चप्पलों के खुरचने की आवाज़ बढ़ती गई और हेडलाइट की रोशनी में मैंने उनका चेहरा देखा। तभी मैंने उसके पतले बाल, बड़ी बड़ी चौड़ी आंखें और उसकी खौफनाक मुस्कान देखी। वो निश्चित रूप से मून वॉकर थी। ये मेरे लिए बुद्धिमानी होगी कि मैं उसे अकेला छोड़ दूं और अपने ट्रक पर वापस आ जाऊं, लेकिन मैं ये नहीं कर सका। जब वो मेरे सामने से गुजर रही थी तो मैंने उससे बात करने की कोशिश की। आ, हेलो मैम, क्या आपको मदद चाहिए? माफ़ करें मैडम। उसने मुझे नज़रअंदाज कर दिया, जैसे कि मैं वहाँ पर था ही नहीं। उसने मेरी किसी भी बात का जवाब नहीं दिया। मैंने एक बार फिर से उससे बात करने की कोशिश की। मैम, आपको मदद चाहिए? आपको कहीं जाना है या फिर आप रास्ता भटक गई हैं? मैं मदद कर सकता हूँ। और तभी मैंने अपने जीवन की सबसे बड़ी गलती की। मैंने उस बूढ़ी औरत के कंधे पर हाथ रख दिया। मेरे हाथ रखते ही उसने चलना बंद कर दिया और मुझे देखने के लिए उसकी गर्दन 180 डिग्री घूम गई। मैं चौंक गया और तुरंत अपना हाथ उसके पास से खींच लिया। हालांकि उसका शरीर आगे की ओर था, लेकिन उसका चेहरा मुझे पीछे देख रहा था। उसका खौफनाक चेहरा और बड़ी बड़ी फैली हुई आंखें मुझे देख रही थी। मैं मुड़कर जाने ही वाला था कि तभी वो पूरी तरह से मुड़ गई और उसने मुझे सड़क पर धक्का दे दिया। उस वक्त बस मैं अपने ट्रक में सवार होने और इस अजीब सी औरत से दूर जाने के बारे में सोच रहा था। लेकिन इससे पहले कि मैं अपने पैरों पर खड़ा हो पाता, इस औरत ने, जो कि एक टहनी की तरह कमजोर दिख रही थी, उसने मेरा एक पैर जोर से पकड़ लिया। उस बूढ़ी औरत की पकड़ बहुत ही मजबूत थी। वो मुझे अपने साथ सड़क के किनारे घसीट रही थी। मेरे ट्रक की हेडलाइट ने मेरे भयभीत चेहरे को रोशन कर दिया था।
मैं उस सड़क पर कुछ ठोस पकड़ना चाहता था, लेकिन सड़क सपाट थी और मुझे जल्दी से सोचना और कुछ करना था, इसलिए मैंने उसे अपने खाली पैर से लात मारने का फैसला किया। मेरी हाइट छः फीट चार इंच की है और मैं खुद पर भरोसा करता हूँ जब मैं कहता हूँ कि मैं स्टील बॉडी वाला आदमी हूँ। मैंने उसके जबड़े पर जोर से लात मारी। उसके जैसी कमज़ोर महिला वास्तव में इस तरह की लात से गिरकर बेहोश हो जाती, लेकिन इससे शायद उस महिला पर कुछ भी असर नहीं हुआ। वो मुझे घसीटती रही। मैंने उसकी पकड़ से निकलने की बहुत कोशिश की, लेकिन कुछ भी काम नहीं आ रहा था। मैं उसे लात मारता रहा, लेकिन मेरी किसी भी लात का उस पर कुछ भी असर नहीं हो रहा था। और तभी मेरा हाथ सड़क के किनारे जमी मिट्टी पर पहुँच गया। मैंने एक बार फिर से उसके जबड़े पर जोर से लात मारी। इससे उसका ध्यान हट गया और उसका संतुलन बिगड़ गया। जब वो अपने आप को शांत करने की कोशिश कर रही थी, तभी मैंने उसकी आँखों में मुट्ठी भर मिट्टी फेंक दिया और इस वजह से मेरा पैर उसकी पकड़ से ढीला हो गया। मैं बिना समय गंवाए अपनी ट्रक की ओर भागा। मैंने ट्रक को स्टार्ट किया और उसे पूरी रफ्तार से भगाया और रियर व्यू मिरर में मैंने देखा कि वो मुझे घूर रही थी। उसके पूरे चेहरे पर गंदगी फैली हुई थी और उसके होठों पर एक अजीब सी मुस्कान थी। उस दिन के बाद से जब भी मेरा मून वॉकर से सामना होता है तो वो सभी मुझे घूरते हैं। ऐसा लगता है कि जैसे वो सभी अलर्ट मोड पर बातचीत कर रहे हैं। उस दिन के बाद से मेरे जीवन में इस तरह की घटना फिर कभी नहीं घटी और इसके लिए मैं शुक्रगुजार हूँ।